तो दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Wazirx और बाइनेंस के ऊपर आर्बिट्ररी ट्रांजैक्शन करके हम कैसे अच्छा खासा प्रॉफिट 500 से हज़ार रुपए डेली यूएसडीटी के थ्रू बना सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं जो भी आपको दिखाने वाला हूँ वो लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ, कैसे मैंने प्रॉफिट अर्न किया है और कैसे आप भी अपना प्रॉफिट Wazirx और बाइनेंस के थ्रू बना सकते हैं। तो बस यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो भी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ वो लाइव बताने वाला हूँ, कोई भी बाकी यूट्यूबर की तरह फर्जी फ्रॉड नहीं है और आप भी यहाँ से अच्छा खासा प्रॉफिट डेली बना सकते हैं। तो दोस्तों बिना देर किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे जो जरूरत पड़ेगी वो दो चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पे आपका Wazirx और बाइनेंस के अंदर अकाउंट होना चाहिए, अगर नहीं है तो नीचे best sign up link description में मिल जाएगा, जाके वहां से बाइनेंस और Wazirx को ज्वाइन कर लीजिए। उसके बाद आपको अपने बाइनेंस को Wazirx के साथ लिंक करना पड़ेगा। तो अगर वो भी चीज़ें आपको नहीं पता तो उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, उसके ऊपर भी मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना रखा है कि कैसे Wazirx को बाइनेंस से लिंक किया जाता है। इतनी चीज़ें करने के बाद सबसे पहले जो आपको करना है वो Wazirx के अंदर यहाँ पे सेटिंग के अंदर आपको आना है, चूंकि यहाँ पे आपको लंबा ट्रेड करना होगा और चार पाँच दस ट्रांजेक्शन करने होंगे, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ट्रेडिंग फ़ी आपका कम लगे। तो फी सेटिंग के अंदर आने के बाद यहाँ पे आपको एक बटन दिखेगा, इस बटन को आपको ऑन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ चीज़ें मेंशन की गई है, आप देख सकते हैं। You will get fifty percent discount if you pay fee via W R X. और यहाँ पे अगर आप Wazirx को होल्ड करके उसके थ्रू फी पे करेंगे तो ट्रेडिंग फी में 50% का आपको डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर कीजिए कि यहाँ पे फी सेटिंग में आपका Wazirx होना चाहिए 50% डिस्काउंट के लिए, और आपके फंड में Wazirx होना ही चाहिए, क्योंकि यहाँ पे 10-20 रुपए भी काफ़ी ज़्यादा आपके लिए मायने रखेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला बात आएगा कि हमको यूएसडीटी कब बाय करना है। तो यूएसडीटी को बाय करने से पहले आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। एक तो Wazirx पे यूएसडीटी की प्राइस अभी कितनी चल रही है, अभी के प्राइसेस आप देख सकते हैं छिहत्तर रुपये छप्पन पैसे है। आपको यहाँ का प्राइस देखना है और उसके बाद आपको चले जाना है बाइनेंस के ऊपर। अब बाइनेंस के ऊपर जाने के बाद यहाँ पे आपको पी टू पी सेल में देख लेना है कि इसकी प्राइसिंग अभी कितनी चल रही है। पी टू पी सेल में यहाँ पे छिहत्तर रुपये चौवन पैसे चल रही है और यहाँ पे अभी चल रहा है छिहत्तर रुपये इक्यावन पैसे। तो ये अभी सही टाइम नहीं है यूएसडीटी को बाय करने का। यूएसडीटी का को तभी आपको बाय करना है जब Wazirx और बाइनेंस के पी टू पी सेल में एक रुपये का मिनिमम आपको डिफरेंस देखने को मिले, तभी आप प्रॉफिट यहाँ से बना सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ अपना लाइव प्रूफ कि मैंने कैसे किया था। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं उनतीस तारीख को मैंने यहाँ पे यूएसडीटी दस बार बाय किया था, दस हज़ार बीस हज़ार रुपये का, हर और हर एक ट्रांजेक्शन में मुझे यहाँ पे एक सौ पचास रुपये के आसपास प्रॉफिट मिला था। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पे कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। तो ये जो मैंने यूएसडीटी बाय किया था यहाँ पे पचहत्तर रुपये दस पैसे के प्राइस पे ये पे बाय किया था, और यहाँ पे जो फी है वो आप देख सकते हैं Wazirx का जीरो पॉइंट सिक्स एट यहाँ पे लगा था मुझे फी। तो कैलकुलेट करेंगे अगर आप तो यहाँ पे मुझे 0.1% का फी लगा था, क्योंकि जो ये Wazirx का फी है उस समय Wazirx का प्राइस चल रहा था 94 रुपीज़। तो 94 को अगर आप 10.68 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे 94 इंटू ज़ीरो पॉइंट टेन सिक्स एट को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे दस रुपये होता है। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको दिखाऊं कि दस हज़ार के ट्रेडिंग पे मुझे जीरो पॉइंट वन परसेंट का यहाँ पे फी लगा है, तो आप देख सकते हैं ये दस रुपया होगा। अगर हम मैंने अगर मैंने यहाँ पे फी पेमेंट किया होता I N R के थ्रू तो मुझे बीस रुपया लगता, तो यहाँ पे Wazirx के थ्रू मैंने पेड करके दस रुपया बचाया। तो ये तो हो गया पहला चीज़। अब यहाँ पे मैंने जो बाय किया था दस हज़ार में, वो मुझे मिला था एक सौ तैंतीस पॉइंट वन थ्री यूएसडीटी। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ कि यहाँ पे जो मैंने सेल किया था तो सेल में मुझे यहाँ पे कितना मुझे पैसा मिला था पी टू पी के अंदर सेल करने के बाद। यहाँ पे आप देख सकते हैं उनतीस तारीख को मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ट्रांजेक्शन किए थे, ठीक है। पहला जो ट्रांजेक्शन था वो एक one hundred thirty three point one three USDT था, तो यहाँ पे इसको मैंने यहाँ पे सेल किया है, देख सकते हैं टाइमिंग, और मुझे मिला दस हज़ार दो सौ चार रुपये। दस हज़ार का मैंने ट्रेड किया, मुझे पी टू पी सेल करने के बाद मुझे मिला दस हज़ार दो सौ चार रुपये, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे कैलकुलेट करके आपको दिखा देता हूँ कि वहाँ पे मुझे एक ट्रांजेक्शन का कितना प्रॉफिट मिला। तो सबसे पहले दस हज़ार को अगर मैं डिपॉजिट करता हूँ तो वहाँ पे zero point two three six percent का यूपीआई का चार्ज लगता है, यानी कि तेईस रुपये साठ पैसा। तो चलिए मैं यहाँ पे कैलकुलेट करके फाइनल आपको दिखाता हूँ कि एक ट्रांजेक्शन में मुझे कितना प्रॉफिट मिला। तो सबसे पहले जो मैंने सेल किया था वो था दस हज़ार दो सौ चार रुपये। मेरा इन्वेस्टमेंट था दस हज़ार का, दस हज़ार दो सौ चार रुपये मुझे यहाँ पे सेल करने के बाद पी टू पी बाइनेंस के ऊपर मिला। तो दो सौ चार रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट होता है, लेकिन दो सौ चार ये एग्जैक्ट प्रॉफिट नहीं है, क्योंकि दस हज़ार का सबसे पहले मुझे ट्रेडिंग चार्ज लगा था, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट वन परसेंट जो ट्रेडिंग चार्ज लगा था वो हो गया दस, दस रुपये। और यहाँ पे जो मैंने दस हज़ार डिपॉजिट किए थे उसमें zero point two three six percent का जो डिपॉजिट चार्ज लगा था यूपीआई के थ्रू वो, तो यहाँ पे चौबीस रुपये मैं मान लेता हूँ सीधा सीधी, और प्लस दस रुपये, यानी कि टोटल चौंतीस रुपये यहाँ पे होते हैं, ठीक है। तो चौंतीस रुपये, तो दो सौ चार रुपये में यहाँ पे मैं चौंतीस रुपये को माइनस कर देता हूँ, तो दस हज़ार के ट्रांजेक्शन में मुझे एक सौ सत्तर रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट मिला है। और इस तरह से मैंने यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ट्रांजेक्शन किए हैं, ठीक है। तो चलिए मैं वन फिफ्टी के ही हिसाब से आपको यहाँ पे नाइन इंटू वन फिफ्टी करके दिखाता हूँ, तो ये होता है तेरह सौ पचास रुपये। और यहाँ पे मैंने सारे ट्रांजेक्शन दस हज़ार का ही नहीं किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ ट्रांजेक्शन मेरा अट्ठाईस हज़ार का है, तीस हज़ार का है, और उसके बाद इक्कीस हज़ार का है, चालीस हज़ार का है। तो यहाँ पे मुझे आ, कुछ कुछ ट्रांजेक्शन में दो सौ ढाई सौ रुपये का भी मिला है, लेकिन मैं आपको एक फ्लैट आइडिया दे रहा हूँ कि यहाँ पे तेरह सौ पचास रुपये का नौ ट्रांजेक्शन करके एक घंटे के अंदर में मैंने इतना प्रॉफिट जनरेट किया, वो भी बिल्कुल सेफ तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप यूएसडीटी को Wazirx पे बाय कीजिए, एक रुपए का डिफरेंस जब भी आपको नजर आए बाइनेंस के ऊपर पी टू पी सेल में, आप वहां से डिपॉजिट कीजिए और वहां पे डिपॉजिट करने के बाद Wazirx को ट्रेडिंग फी में पेड कीजिए, तो वहां पे जीरो पॉइंट वन परसेंट का आपको ट्रेडिंग फी लगेगा। और यूएसडीटी को बाय करने के बाद यहाँ पे आप भले ही आसानी से अगर लिंक है तो बिना किसी चार्ज के उसको आप डिपॉजिट कर लीजिए, वहां से विड्रॉल कर लीजिए बाइनेंस के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो बाइनेंस, बाइनेंस के ऊपर ट्रांजेक्शन करने के बाद उसको आप आराम से पी टू पी में ट्रांसफर कीजिए, क्योंकि अगर आप वहां पे ट्रांसफर करेंगे तो सबसे पहले आता है स्पॉट बैलेंस में, स्पॉट बैलेंस से आप पी टू पी में ले जाइए और पी टू पी में ले जाके सेल कर दीजिए। अगर एक रुपए का अंतर आपको Wazirx पे बाई और बाइनेंस पे पी टू पी सेल में आपको दिखे तो आप आराम से दस हज़ार रुपए के ट्रांजेक्शन पे डेढ़ सौ रुपए का प्रॉफिट मिनिमम जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि वहां पे कभी-कभी डेढ़ रुपए तक का भी अंतर आपको देखने को मिलेगा, तो ज़्यादा आप प्रॉफिट वहां पे बना पाएंगे। तो इस तरह से अगर आप एक दिन में एक लाख का ट्रांजेक्शन एक रुपए के डिफरेंस पे कर देते हैं तो यहाँ पे मैं आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ कि zero point two three six percent का आपको दो सौ छत्तीस रुपए का पहले चार्ज लग जाएगा, उसके बाद आपको लग जाएगा जीरो पॉइंट वन परसेंट का ट्रेडिंग फी, तो दो सौ छत्तीस प्लस यहाँ पे हंड्रेड, तीन सौ छत्तीस रुपये आपको एक लाख में यहाँ पे पेड करना पड़ रहा है फी। अब मान लीजिए एक लाख रुपए का आपने यूएसडीटी बाय किया था पचहत्तर रुपए के हिसाब से, तो तेरह सौ तैंतीस पॉइंट थ्री थ्री यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। तो और इसको आपने सेल कर दिया सेवेंटी सिक्स के प्राइस पे, तो यहाँ पे तेरह सौ तैंतीस रुपए और माइनस तीन सौ छत्तीस रुपए, तो भी एक लाख रुपए के ट्रांजेक्शन में एक रुपए फ्लैट पर भी आप करते हैं तो एक हज़ार का प्रॉफिट यहाँ पे आपको मिल सकता है। अब इसके लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास एक लाख रुपए होने ही चाहिए, अगर आपके पास दस हज़ार रुपए भी है तो दस हज़ार का दस ट्रांजेक्शन कीजिए, दस बार आप डिपॉजिट कीजिए Wazirx के अंदर, यूएसडीटी बाय कीजिए, बाइनेंस पे ट्रांसफर कीजिए और पी टू पी जाके सेल कर दीजिए। तो ये एक सेफ ट्रिक है जिसका आप यूज करके बाइनेंस टू Wazirx को लिंक करके और यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो से थोड़ा सा भी आपको कुछ जानकारी मिली होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड मेक श्योर कीजिएगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इन फ्यूचर मैं इसी तरह के ट्रेडिंग से रिलेटेड, डेली अर्निंग से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोगों के लिए लेकर आते रहूंगा। तो दोस्तों बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye.